हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp_queen_himanshi_mam पर। मेरा नाम है रवि और आप कर रहे हो मेरे साथ अपनी UPTET और CTET से संबंधित EVS की प्रैक्टिस क्लासेस। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। की जो हमारी क्लास रहेगी वो भारत के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य क्षेत्र एवं राष्ट्रीय पार्क से संबंधित रहने वाली है साथियों। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। पहला प्रश्न है, मुगल गर्मियों की छुट्टी बिताने किस राष्ट्रीय उद्यान में आते थे? आपको बताना है मुगल गर्मियों की छुट्टी बिताने के लिए किस राष्ट्रीय उद्यान में आया करते थे? काजीरंगा, मानस, माधव या फिर इनमें से कोई नहीं। मुगल गर्मियों की छुट्टी बिताने किस राष्ट्रीय उद्यान में आया करते थे, आपको यह बताना है। तो पहला आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माधव राष्ट्रीय उद्यान। कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में। कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। अगला, अगला क्वेश्चन देखते हैं। पेरियार गेम अभ्यारण्य प्रसिद्ध है शेरों के लिए, चित्तेदार हिरणों के लिए, बाघों के लिए या फिर जंगली हाथियों के लिए। पेरियार अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है आपको ये बताना है। शेरों के लिए, चित्तेदार हिरणों के लिए या फिर बाघों के लिए, जंगली हाथियों के लिए। पेरियार, आंसर कीजिए आप लोग। यह है जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? जंगली हाथियों के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता है? कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता है, आपको यह बताना है। कौन सा नहीं आता है? कान्हा या फिर रणथंभौर, जिम कार्बेट या फिर केबुल लामजाओ। आंसर कीजिए आप लोग। इनमें से कौन सा नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसका हो जाएगा option number D, Keibul Lamjao park जो है ये टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गैंडा के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है और यह किस राज्य में स्थित है? पहले राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताना है, फिर किस राज्य में है ये भी बताना है। देखिए गुर, अरे गिर गुजरात या फिर काजीरंगा असम, रणथंभौर राजस्थान, कार्बेट उत्तराखंड। तो इनमें से बताइए कौन सा सही हो जाएगा। गैंडा के लिए प्रसिद्ध कौन सा है? Kaziranga Assam, option number B. अगला देखते हैं। अगला है, भारत में गैंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? भारत में गैंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है आपको यह बताना है। देखते हैं, भरतपुर, गिरवन, काजीरंगा या फिर नीलगिरी। अभी अभी हम कर चुके हैं, कहाँ पर है? काजीरंगा में है गैंडे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है?
बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, झारखंड। तो आपको आंसर करना है इनमें से कहाँ पर हो जाएगा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश में। कहाँ हो जाएगा? मध्य प्रदेश में। आज की पूरी की पूरी क्लास हमारी नेशनल पार्क से संबंधित रहेगी। जितने भी क्वेश्चन बनते हैं सारे के सारे क्वेश्चन आपको आज हम करवाने आए हैं। तो इस क्लास में आपका नेशनल पार्क जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो देखते रहिए, आप पूरी क्लास देखिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखते हैं अगला क्वेश्चन, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तमिलनाडु, बिहार, आंध्र प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पर बना हुआ है साथियों, आपको ये बताना है। तो कान्हा नेशनल पार्क है कहाँ पर? मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो किस राज्य में स्थित है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या तेलंगाना? पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य आपको याद रखना है कहाँ ये? केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य। अगला देखते हैं, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क स्थित है उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम या फिर जम्मू कश्मीर। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर हो जाएगा सिक्किम। बहुत ही आसान है ये, एक ही मात्र वहाँ पर राष्ट्रीय पार्क है जो है कंचनजंगा। कहाँ पर है? सिक्किम में है। आगे देखते हैं, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? दुधवा नेशनल पार्क कहाँ है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या फिर उड़ीसा? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है आपको यह बताना है साथियों। तो ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है दुधवा नेशनल पार्क। आगे चलते हैं, पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश या आंध्र प्रदेश? पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? जल्दी जल्दी फटाफट आंसर कीजिए, बहुत ही तेज़ी के साथ करेंगे आज के अपने साठ क्वेश्चन में करने इसमें जल्दी जल्दी करेंगे। पंद्रह मिनट में ये वाली क्लास ख़त्म करनी हमें, तो बहुत जल्दी जल्दी करने हैं क्वेश्चन। ग्यारह का हो जाएगा पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ है? तो इसका हो जाएगा मध्य प्रदेश। कहाँ ये? मध्य प्रदेश में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, विश्व का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क मणिपुर में है, कुआलालंपुर में है, बिलासपुर में या फिर दिसपुर में है? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क कहाँ है दोस्तों? कहाँ है? मणिपुर में है। कहाँ पर है ये? याद रखना, मणिपुर में है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क। आगे चलते हैं, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा है? बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? कान्हा, बांधवगढ़, जिम कार्बेट या फिर मानस? बत्तीस पहाड़ियों से घिरा राष्ट्रीय उद्यान है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में है। आगे देखते हैं, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान या फिर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या फिर Himachal Pradesh? Jim Corbett, Jim Corbett नंदा देवी, फूलों की घाटी, ये सब कहाँ है? सब कहाँ है? उत्तराखंड में। यहाँ पर उत्तर प्रदेश गलत दिया हुआ है, ये सब कहाँ है? उत्तराखंड। कहाँ पर है? उत्तराखंड, याद रखना आप लोग। जिम कार्बेट, नंदा देवी, फूलों की घाटी, ये सब कहाँ है? उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाघों का प्रसिद्ध रिजर्व सरिस्का, सरिस्का किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। सरिस्का जो बाघों के लिए रिजर्व है सरिस्का, किस राज्य में है साथियों? यह राजस्थान में है सरिस्का। आगे चलते हैं। आगे है बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? अंसी, बांदीपुर, कुद्रेमुख, नागरहोल और बन्नेरघट्टा, ये सब कहाँ पर हैं? कर्नाटक में है। कौन कौन से हो गए? अंसी, बंदीपुर, कुद्रेमुख, नागरहोल और बन्नेरघट्टा। तो ये हो गया कर्नाटक, ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं। भारत का जीवमंडल रिजर्व नंदा देवी किस राज्य में स्थित है? अभी हमने आपको बताया नंदा देवी, फूलों की घाटी, ये सब कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में है। कहाँ है साथियों? उत्तराखंड में है ये सभी पार्क। आगे चलते हैं। भारत में प्रथम जैवमंडल रिजर्व की स्थापना कहाँ हुई थी? प्रथम जैवमंडल रिजर्व की स्थापना नीलगिरी, नंदा देवी, हजारीबाग या फिर कान्हा नेशनल पार्क में हुई थी। तो आपको बताना है इनमें से प्रथम जैवमंडल रिजर्व की स्थापना कहाँ की गई थी। जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, जल्दी जल्दी करनी है हमें ये क्लास, जल्दी जल्दी कर जी कर जाइए आप लोग, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कहाँ हुई थी? नीलगिरी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में 1936 में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या रखा गया था? 1936 में जब बनाया गया था एक राष्ट्रीय उद्यान तो उसका नाम क्या रखा गया था? कान्हा, भरतपुर, हेली या फिर राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। तो आंसर कीजिए आप लोग, इसका नाम रखा गया था, क्या रखा गया था साथियों? Hailey national park. क्या रखा गया था? हेली राष्ट्रीय उद्यान। आगे चलते हैं, कहाँ पर है ये? वर्तमान समय में उत्तराखंड में है। इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अभी इसका नाम बदला गया 2021 में, इसका नाम हो गया है रामगंगा नेशनल पार्क। आगे चलते हैं। गिर गिरका वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है। गिरका वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है। यह किस राज्य में अवस्थित या स्थित है? आपको यह बताना है। गिरका वन जो है ये शेरों के लिए प्रसिद्ध है या किस राज्य में स्थित है? गिर, गिर कहाँ है? गुजरात में है। गा से गिर और गा से गुजरात, तो याद रखना गिर गुजरात, गिर गुजरात। तीन चार बार पढ़ लो, याद हो जाएगा। शेरों के लिए प्रसिद्ध है। कैसे शेर यहाँ पर? एशियाटिक शेर पाए जाते हैं गिर में। एशियाटिक शेरों के लिए प्रसिद्ध है गिर। यह कहाँ है? गुजरात में है गिर। आगे चलते हैं।
नंदा देवी जैव मंडल किस राज्य में स्थित है? नंदा देवी, फूलों की घाटी, जिम कार्बेट, सब कहाँ है ये? उत्तराखंड में है। कहाँ है साथियों? उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? नागरहोल नेशनल पार्क कहाँ है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा या फिर असम। अभी भी हमने आपको दो क्वेश्चन पहले बताया है साथ, अंसी, बंदीपुर, कुद्रेमुख, नागरहोल और बन्नेरघट्टा, ये सब कहाँ है? कर्नाटक में है। कौन कौन से? अंसी, बंदीपुर, कुद्रेमुख, नागरहोल और बन्नेरघट्टा नेशनल पार्क, ये सारे के सारे कहाँ हैं? कर्नाटक में। इनको याद रखना, याद करते चलिए साथ ही साथ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? आंसर कीजिए, फटाफट आंसर कीजिए जल्दी जल्दी। तो यह हो जाएगा राजस्थान में। कहाँ है भरतपुर? राजस्थान में है भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ स्थित है? देखिए और आंसर कीजिए, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ स्थित है? भारत का प्रथम तितली उद्यान है बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान बेंगलोर। कहाँ है? बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान बेंगलुरु। आगे चलते हैं, सिमलीपाल जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ है? सिमलीपाल और भीतरकनिका ये सब कहाँ है? उड़ीसा में है। कहाँ है? सिमलीपाल और भीतरकनिका नेशनल पार्क के बारे में अगर पूछा जाए आपसे तो कभी भी क्वेश्चन आए तो बता देना, सिमलीपाल और भीतरकनिका नेशनल पार्क कहाँ है? उड़ीसा में बने हुए हैं ये दोनों। आगे चलते हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? महात्मा गांधी नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया है, नेशनल पार्क महात्मा गांधी, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? Option number D, Port Blair. कहाँ ये? अंडमान में है पोर्ट ब्लेयर, वहाँ पर है Mahatma Gandhi. South button, middle button, north button, तो जितने बटन है, सैंडल पीक, ये सारे के सारे नेशनल पार्क कहाँ हैं? अंडमान में बने हुए हैं। आगे देख, आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान सफ़ेद शेरों के लिए प्रसिद्ध है? सफ़ेद शेरों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? कान्हा, बांधवगढ़, जिम कार्बेट या फिर मानस। सफ़ेद शेर कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बांधवगढ़ राष्ट्रीय पार्क। कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। कहाँ ये? मध्य प्रदेश। आगे चलते हैं, बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? बुक्सा, बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात या फिर पश्चिम बंगाल। बुक्सा परियोजना कहाँ है साथियों? बुक्सा परियोजना ऑप्शन नंबर डी कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है बुक्सा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानस पशु विहार किस राज्य में स्थित है? मानस, काजीरंगा, ये सब कहाँ है आपको पता है, काफ़ी अच्छी तरीके से अब तक पता चल गया होगा। मानस, काजीरंगा, डिब्रू साइखोवा है ना, देहिंग पटकई, ये सब कहाँ है? असम में है। कहाँ है? असम में। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से कौन सी नदी बहती है? अभी हमने आपको बताया कि जिम कार्बेट या हेली नेशनल पार्क का नाम बदल दिया गया है, जिसका नाम कर दिया गया है रामगंगा नेशनल पार्क। तो यहाँ से नदी भी बहती है, कौन सी? रामगंगा नदी बहती है, इसलिए इसका नाम बदल कर कर दिया गया है रामगंगा नेशनल पार्क। इसका नाम क्या हो गया है? रामगंगा नेशनल पार्क बदल कर कर दिया गया है। क्वेश्चन आने वाला एग्जाम में है, किसी भी एग्जाम में आ सकता है, हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क का भी हाल ही में नाम बदल कर क्या किया गया है, तो याद रखना रामगंगा नेशनल पार्क किया गया है। आगे चलते हैं। वह प्रथम राष्ट्रीय नेशनल पार्क कौन सा है जिसे भारत में स्थापित किया गया था? आपको बताना है। अभी अभी पीछे ऐसा एक क्वेश्चन कर चुके हैं, तो वो कौन सा था? जिम कार्बेट नेशनल पार्क, जो कहाँ बनाया गया था? वर उस समय उत्तर प्रदेश में था और इस समय कहाँ ये? उत्तराखंड में स्थित है। इसका नाम बदल कर कर दिया गया है रामगंगा नेशनल पार्क। आगे चलते हैं। नामदफा नेशनल पार्क कहाँ है? नामदफा नेशनल पार्क मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो काफ़ी बार पूछा गया एग्जामों में क्वेश्चन है ये, और बहुत बार आने की उम्मीद भी होती है। कई एग्जामों में आ चुका है। रेलवे के पिछली बार तीन से चार शिफ्ट में पूछा जा चुका है एग्जाम, एग्जामिनर इसको पूछ चुका है नामदफा नेशनल पार्क। तो इसका हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में है ये नामदफा, अरुणाचल प्रदेश। आगे चलते हैं। National wood fowl national park कहाँ पर है ये बताना है। National wood fowl national park कहाँ पर है? चूरू में है, नागपुर में, जयपुर में या फिर जैसलमेर में है? नेशनल वुड फालिश पार्क कहाँ पर बना हुआ है आपको ये बताना है साथियों। तो ये हो जाएगा जैसलमेर में। कहाँ बना हुआ है? जैसलमेर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? को बताना है भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं। वर्तमान में भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं आपको ये बताना है। तो आप लोग इसका आंसर कीजिए, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान। तो आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कितने हैं? 104। आगे चलते हैं। राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, किस चीज़ का प्राकृतिक आवास है? देखिए, महसेर मछली का, एशियाई हाथी का, कस्तूरी मृग का या फिर चीतल का। राजाजी नेशनल पार्क, राजाजी फूलों की घाटी, नंदा देवी, ये सब कहाँ है? उत्तराखंड में, याद रखना आप लोग। तो ये किस चीज़ का प्राकृतिक आवास है यहाँ पर आपको ये बताना है। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एशियाई हाथी का प्राकृतिक आवास है राजाजी नेशनल पार्क। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर जम्मू कश्मीर। तो आंसर कीजिए आप लोग, दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है साथियों? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सरिस्का पक्षी विहार कहाँ स्थित है? ये एक बार क्वेश्चन कर चुके हैं, दोबारा गया है। सरिस्का हमने आपको कहाँ बताया था, अभी भी बता चुके हैं, एक बार याद कर दीजिए और आंसर कर दीजिए धड़ाधड़। तो हो जाएगा राजस्थान। कहाँ है? राजस्थान।
देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? वैली ऑफ फ्लावर्स बोल दीजिए या फूलों की घाटी कह दीजिए, कहाँ ये? उत्तराखंड में है, याद रखना इसको। आगे देखते हैं, नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य? महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश या फिर उत्तरांचल। नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य साथियों कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। कहाँ है? मध्य प्रदेश में। आगे देखते हैं, सुल्तानपुर बर्ड अभ्यारण्य कहाँ है? चंडीगढ़, भरतपुर, गुड़गांव या फिर गांधीनगर। भर सुल्तानपुर बर्ड अभ्यारण्य कहाँ है? चंडीगढ़, भरतपुर, गुड़गांव या फिर गांधीनगर। तो ये इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये कहाँ है? गुड़गांव में। आगे देखते हैं, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में है। दूसरी बार आ गया क्वेश्चन। आगे देखते हैं, कौन सा अभ्यारण्य राइनो के लिए जाना जाता है? राइनो के लिए कौन सा अभ्यारण्य जाना जाता है? काजीरंगा, गिर, रणथंभौर या फिर जिम कार्बेट। राइनो के लिए कौन सा जीव अभ्यारण्य जाना जाता है? तो इसको इसमें हो जाएगा कौन सा? Jim Corbett. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में कितने बाघ आरक्षित क्षेत्र हैं? कितने बाघ आरक्षित क्षेत्र हैं? चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन। तो बाघ आरक्षित क्षेत्र कितने आपको ये बताना है साथियों। वर्तमान में भारत में बाघ आरक्षित क्षेत्र कितने हैं? तो कितने हैं? बावन है। कितने हैं? बावन, फिफ्टी टू। कितने हैं? बावन। ये सारे के सारे ऑप्शन गलत दिए हुए हैं, याद रखना। बावन हो चुके हैं अभी वर्तमान में, पहले पचास थे, अब हो गए हैं बावन। आगे चलते हैं, मुदुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है। मुदुमलाई पशु विहार किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघों के लिए, गवलों के लिए, पक्षियों के लिए, फिर हाथियों के लिए। मुदुमलाई, मुकुर्थी, मुदुमलाई और मन्नार की खाड़ी, ये सब कहाँ है? तमिलनाडु में है। मुदुमलाई ये किसके लिए प्रसिद्ध है? अब, अब आपको ये बताना है, यह है बाघों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? बाघों के लिए। आगे चलते हैं, भारत में घोरखुर कहाँ पाया जाता है? भारत में घोरखुर कहाँ पाया जाता है? सुंदरबन, असम के जंगल या फिर कच्छ का रण या फिर कावेरी का डेल्टा। घोरखुर कहाँ पाए जाते हैं? तो पैंतालीस का आपको आंसर देना है, पैंतालीस का हो जाएगा सी, कच्छ का रण। आगे चलते हैं, जंगली गधा पाया जाता है कच्छ के रण में, असम में, जम्मू कश्मीर में या फिर तमिलनाडु में। जंगली गधा पाया जाता है कच्छ के रण में। आगे चलते हैं, हरियाणा में सुविख्यात पक्षी विहार कौन सा है? सुल्तानपुर, भरतपुर, राजाजी, सरिस्का। तो हरियाणा में कौन सा है? सुल्तानपुर। आगे चलते हैं, नेपाल में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की निरंतरता है? नेपाल में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की निरंतरता, यानी देखते हैं चितवन, बांदीपुर, दुधवा, जिम कार्बेट, ये तो सारे के सारे भारत के हैं। तो एक ही अब बचा है कौन सा? चितवन। तो यही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चितवन। आगे चलते हैं, सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसका सुरक्षित स्थान है? सरिस्का और रणथंभौर में किसका सुरक्षित स्थान है? सिंह, हिरन, बाघ, भालू।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। किसका है? बाघ का है, बाघ का। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, हाथी किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? नागरहोल, बेरीविली, दुधवा या फिर काजीरंगा। हाथी किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, जो कहाँ है? कर्नाटक में है नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, जो हाथी यहाँ पर पाए जाते हैं। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है? टॉप स्लिप के नाम से कौन जाना जाता है? सिमलीपाल या फिर पेरियार या फिर मंजीरा या फिर इंदिरा गांधी वन्यजीव अभयारण्य। आपको आंसर देना है टॉप स्लिप के नाम से कौन सा जाना जाता है? टॉप स्लिप तो जाना जाता है इंदिरा गांधी वन्यजीव अभयारण्य। कौन सा? इंदिरा गांधी वन्यजीव अभयारण्य। आगे चलते हैं, भारत के निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में से कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? मिजोरम में कौन सा? देखिए, मेलाघाट, बुक्सा, डाम्फा या फिर भद्रा। मिजोरम में कौन सा है? अगर आपको याद हो गया तो आंसर आप लोग कर चुके होंगे अब तक। वहाँ पर है डाम्फा। कौन सा है? डाम्फा। मिजोरम में कौन सा है? डाम्फा। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थित है? राजाजी, इंद्रावती, बांधवगढ़ या फिर बल्फा क्रम। तो आपको आंसर देने हैं छत्तीसगढ़ में कौन सा इनमें से है? तो छत्तीसगढ़ में कौन सा है? इंद्रावती नेशनल पार्क है। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ का पार्क है इंद्रावती नेशनल पार्क। बाकी राजा जी कहाँ पर है? उत्तराखंड में है राजा जी। बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है, ये गलत लिखा हुआ है ये। आगे चलते हैं, भारत में जंगली गधे निम्नलिखित में से कहाँ पाए जाते हैं? सुंदरबन, कच्छ का रण, थार मर, मरुभूमि या फिर असम के जंगल। जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका हो जाएगा असम के जंगल। कहाँ पाए जाते हैं? असम के जंगल। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से बायोस्फीयर रिजर्व है जो शेरों के लिए एक प्राकृतिक पर्यावास है। नीलगिर बायो रिजर्व या फिर काजीरंगा बायो रिजर्व या फिर मुदुमलाई बायो रिजर्व या फिर गिर बायो रिजर्व। आपको आंसर देना है कौन सा बायो रिजर्व बायोस्फीयर ऐसा है जो शेरों के लिए प्राकृतिक पर्यावास है। तो इसका हो जाएगा option number D, Gir bio reserve. कौन सा हो जाएगा? गिर बायो रिजर्व। आगे चलते हैं, मन्नार की खाड़ी, मुकुर्थी, मुदुमलाई और मन्नार की खाड़ी ये सब कहाँ पर हैं? तमिलनाडु में है। कहाँ है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुकुर्थी, मुदुमलाई और मन्नार की खाड़ी। तो यहाँ पर मन्नार की खाड़ी पूछा गया तो ये हो जाएगा तमिलनाडु। आगे चलते हैं, मध्य प्रदेश का माधव राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? जबलपुर में, खजुराहो में, रीवा में, फिर शिवपुरी में है। माधव राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है आपको ये बताना है। इसका प्रदेश तो मध्य प्रदेश हो गया, लेकिन जिला पूछ रहा है किस जिले में है, मध्य प्रदेश के किस जिले में है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कहाँ है ये? शिवपुरी। आगे चलते हैं, भारत में कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं? जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कितने हैं ये हमें बताना है। ऑप्शन देख लेते हैं, बारह, पंद्रह, अट्ठारह, सत्ताईस। तो कितने हैं? ऑप्शन नंबर सी कितने हैं? अट्ठारह। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा एक नेशनल पार्क मणिपुर में है? मणिपुर का पूछा गया है, भीतरकनिका या फिर काबुल लामजाओ या फिर केवलादेव या फिर सुल्तानपुर। साथियों आप लोग इसको मैच कर लीजिए। देखिए मणिपुर में कौन सा है? मणिपुर में एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान जो पूरे विश्व का तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है उसका नाम है काबुल लामजाओ। तो इसमें option number B is right answer इसका हो जाएगा। बाकी के बाकी आप लोग देख लीजिए, अगर आपको याद आ रहा है। सिंपली पार भीतरकनिका कहाँ पर है? उड़ीसा में। केवलादेव, रणथंभौर ये सब कहाँ पर हैं? केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स ये सब कहाँ पर हैं? राजस्थान में है। और सुल्तानपुर नेशनल पार्क कहाँ पर है? हरियाणा में है। आगे चलते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था? किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था? देख लीजिए और आंसर कर दीजिए। काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आज का अंतिम क्वेश्चन है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो साथियों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में बताना कि आपके साठ में से कितने क्वेश्चन सही निकले। उसके बाद में अगर आप नए जुड़े तो वीडियो को, चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए कर दीजिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ तिहत्तर और चौहत्तर में शुरू हुआ था प्रोजेक्ट टाइगर। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, अच्छे तरीके से करते रहिए और काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है। तो पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करिए। Bye bye.